आज हम बात करेंगे CM Punk के अगले अपोनेंट्स के बारे में तो दोस्तो CM Punk ने अपना रिटन किया था इस Survivor Series War Games के एड़ के इवेट में और Monday Night Rom में ये अनॉसमेंट की थी के सारे WWE के सूपरस्टार्स उनसे डरते हैं क्योंकि दोस्तो वही कांट्रोवर्शल सूपरस्टार है जो पैसों के लिए लड़ता है तो दोस्तो आने वाले रस्वल मेनिया के इवेंट में हमें CM Punk वर्सिस ब्रॉक लेजनर का मैच देखने को मिलेगा आखिर क्यों रोमन रेंस ने रियार रिपली की टीम को Undisputed Tag Team Championship जिताने में मदद की क्या Jimmy Uso सोलो सिकोवा रियार रिपली की टीम से जोईन हो जाएंगे जानेंगे सब को जिसी वीडियो में तो वीडियो को एंड तक जरू देखेगा दोस्तों बीते Monday Night Raw में Cody Rhodes और Jay Uso वसिस Finn Balor और Damien Priest का मैच होता है जिसके अंदर Jimmy Uso इंटरफियर करकर Judgment Day को Undisputed Tag Team Championship टाइडल जिता देते हैं उसके बाद दोस्तों ये सब कुछ हुआ रोमन रेंस के आदेश पर क्योंकि दोस्तों बीते SmackDown में बैक स्टेज इवेंट में रोमन रेंस ने कहा था कि वो Cody Rhodes और Jay Uso को चैंपियन बना नहीं देख पा रहे हैं तो दोस्तों रोमन रेंस के आदेश पर Jimmy Uso ने Jay Uso और Cody Rhodes पर भयानक सा अटाग करके उन्हें Tag Team टाइडल हरा दिये तो दोस्तों यही सब कुछ हुआ रोमन रेंस के आदेश पर तो दोस्तों बीते कुछ समय से हम लोग देख रहे हैं कि Paul Heyman, Ria Ripley और Jimmy Uso का एक साथ देखने को मिल रहा है Monday Night Raw Backstage Event में तो दोस्तों आने वाले वक्त में क्या Ria Ripley रोमन रेंस की टीम को जॉइन करेगी क्योंकि दोस्तों आने वाले वक्त में Survivor Series में Judgment Day वसिस Bloodline का एक War Games मैच होने वाला है तो दोस्तों इस मैच के एंड के बाद क्या Ria Ripley रोमन रेंस की टीम को जॉइन कर देंगी दोस्तों आने वाला वक्ती बताएगा लेकिन दोस्तों जब ये दो इक टीमों में मैच होगा तो आपको मैच देखने में बहुत ज़्यादा मजा आएगा तो दोस्तों आपके हिसाब से इन दोनों टीमों के बीच अगर मैच होता है तो आपके हिसाब से कौन जीतेगा क्या वो टीम रोमन रेंस होगी या टीम फिन बैलर डॉमिनिक मिस्टीरियो होगी तो दोस्तों आप अपनी राए कॉमेंट में ज़रूर बताएगा दोस्तों आपको क्या लगता है क्या या रिपली डॉमिनिक मिस्टीरियो को छोड़ कर रोमन रेंस की टीम के साथ जा मिलेगी आप अपनी राए कॉमेंट में ज़रूर बताएगा सी यू लेटर और थैंक्स फर वाचिंग